Hello members, welcome back to own channel stock market funda में। देखो यहाँ पे नेक्स्ट वीक में मार्केट में क्या हो सकता है हम लोग यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं, ठीक है। तीन बड़ी मेजर न्यूज क्या है और कौन से स्टॉक मोमेंटम कर सकते हैं वो डिस्कस करने वाले हैं। लेकिन उससे पहले बताना चाहूंगा कि आप सभी को दिवाली की बहुत बहुत शुभकामनाएं। देखो दिवाली बेस्ट पिक मैंने स्टॉक यहाँ पे रख दिए होंगे, आज वीडियो आ चुका होगा, अगर नहीं दिखा है एक बार जाके जरूर देखेगा, ठीक है। सेफ स्टॉक है, चार सेफ स्टॉक बता है जो retail investor without panic market में ले सकते हैं। मार्केट में रिसेशन हो या इन्फ्लेशन हो, कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, ठीक है। सेफ स्टॉक है, ओके, जाके जरूर देखिएगा। लेकिन हाँ, मुझे पता है कि मार्केट में सभी लोग सेफ स्टॉक चूज नहीं करते, ठीक है। एग्रेसिव पोर्टफोलियो भी बहुत सारे लोग रखते हैं, ठीक है। तो उनके लिए बहुत जल्दी मैं एग्रेसिव पोर्टफोलियो लाऊंगा, एग्रेसिव स्टॉक लाऊंगा जो हाई रिस्क हाई रिटर्न वाले स्टॉक होंगे। हालांकि मैं ट्राई जरूर करूंगा उसमें भी कुछ सेफ हो, लेकिन वो high risk and high return वाले स्टॉक होंगे। जरूर फोकस कीजिएगा, I am sure बहुत सारे ये stocks काम आने वाले हैं, ठीक है। चलो फटाफट स्टार्ट कर लेते हैं। देखो आप सभी को पता है कि मंडे मुहूर्त ट्रेडिंग है, जिनको नहीं पता है बताना चाहूंगा मंडे को वन आवर का मुहूर्त ट्रेडिंग है दिवाली का, जहां पे आप अच्छे stocks खरीदारी कर सकते हैं। वो कितने बजे स्टार्ट होगा तो कि शाम के छह बज के पंद्रह मिनट से लेकर सात बज के पंद्रह मिनट यहाँ पे मार्केट स्टार्ट रहेगा एक घंटे के लिए। और आप जो भी स्टॉक लोगे वो यहाँ पे, अ, बेच नहीं सकते, ठीक है। एक दिन आपको यहाँ पे कंपलसरी होल्ड करना पड़ेगा, ऐसा कुछ है, ठीक है। आप डेफिनेटली जाके चेकआउट कर सकते हैं, सेटलमेंट आप चेक कर सकते हैं, क्लियर। तो मंडे क्या हो सकते हैं, तो कि Monday market gap up open हो सकते हैं, जैसे कि आप ये देख सकते हैं सत्रह आठ सौ के आसपास ओपन हो सकता है। वैसे मैंने आपको पहले ही बता दिया था कि डाउ जोन्स यहाँ पे बत्तीस हजार को टेस्ट कर सकता है। और जब ये मैंने बोला था, I am sure आप लोगों ने वीडियो में देखा होगा यस्टरडे को, ये वाला वीडियो फर्स्ट, फर्स्ट वीडियो, उसमें तब डाउ जोन्स सिर्फ यहाँ पे वन थर्टी या वन एटी पॉइंट पॉजिटिव था, ओके ना। आप डेफिनेटली मैं लाइव रिकॉर्ड कर रहा था तभी आप चेक कर सकते हैं, सिर्फ 180 पॉइंट अप्रोक्सीमेटली पॉजिटिव था। उसके बाद 700 पॉइंट की रील गए, पता नहीं मेरे बोलने से कि कोई भी बोलने से, लेकिन मैंने तभी बोला था कि यहाँ पे डाउ जोन्स बत्तीस हजार को ये टेस्ट कर सकते हैं और उसकी वजह से हमारा मार्केट भी ऊपर जा सकता है, ठीक है, क्योंकि कनेक्टेड होता है, इंटरकनेक्टेड, ओके। लेकिन एक सिंपल सवाल सर, आपके analysis one of the best है, लेकिन क्या करें, अ, अभी यहाँ पे ब्रेकआउट सस्टेन रहेगा कि नहीं रहेगा, आपको क्या लग रहा है? देखो फर्स्ट ट्राई है, मार्केट फर्स्ट टाइम टेस्ट करेगा तो डेफिनेटली रेजिस्टेंस फेस करेगा, उसका क्या उसका पप्पा भी करेगा, ठीक है। लेकिन बात समझना जो बोलने वाला हूं अभी के लिए, ये है निफ्टी का वीकली चार्ट। अगर फोकस करोगे तो फॉलिंग वेज पैटर्न है, देख सकते हैं फॉलिंग वेज पैटर्न। और मैंने रिलायंस के वीडियो में भी बताया था कि फॉलिंग वेज पैटर्न का जनरली, ठीक है, ऑल टाइम नहीं, जनरली उसका ब्रेकआउट अपसाइड पे होता है। आप देखोगे वो अपसाइड ये यहाँ पे आता हुआ दिखाई दिया है। आप समझो मोटा मोटा तीन से चार बार टेस्ट करता है और उसके बाद ब्रेकआउट कर देता है, कोई भी side, even down side even up side, ठीक है। आप देखोगे यहाँ पे फ-, नीचे एक टाइम टेस्ट हुआ, दो टाइम, तीन टाइम, और ये ऊपर जा रहा है। ऊपर भी देखोगे तो दो बार, ये तीन बार और ये चौथी बार टेस्ट हो चुका है। अब यहां से शायद ये ब्रेकआउट कर सकता है, लेकिन हाँ फर्स्ट टाइम है तो इसको रेजिस्टेंस तो फेस करना होगा, मतलब स्विंग में फर्स्ट टाइम है तो थोड़ा रेजिस्टेंस फेस करेगा फिर ब्रेकआउट कर देगा।
क्लियर? तो मुझे लग रहा है कि 18,000 को एक रेजिस्टेंस है जो यहाँ पे एक टेस्ट कर सकता है। अगर ये 18,000 को ब्रेक कर गया, अगर इसके ऊपर क्लोजिंग दे दी, आप ये समझो कि लाइफ टाइम तो क्रॉस तो करेगा ही करेगा, और ये जितना गैप होगा, ये जितना हाइट होगा, उतना ही हाइट का बड़ा ब्रेकआउट हो सकता है, ठीक है ना। यानी कि 15,000 और 18,000 तो 3,000 का गैप है, यानी कि 21,000 को निफ्टी जा सकता है। कितना? 21,000 को निफ्टी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। बातें समझ रहे हो? तो मोटा मोटा मुझे लग रहा है कि यहाँ पे 18,000 के ऊपर सस्टेन करना चाहिए, अगर ये कर गया तो जा सकता है। लेकिन बहुत बड़ा नेगेटिव पॉइंट है कि यहाँ पे सर निफ्टी जाए तो मुझे पसंद नहीं है, मुझे फर्क नहीं पड़ता, मेरे मिड कैप्स जाने चाहिए, ठीक है। आप देखोगे मिड कैप्स डाउन है, लेकिन चांसेस तो है कि यहाँ पे निफ्टी जाएगा तो मिड कैप्स भी जा सकते हैं। क्लियर? तो मोटा मोटा आप ये समझो कि 17,500 से लेके 18,050 तक यहाँ पे निफ्टी नेक्स्ट वीक में रेंज बाउंड आपको दिखाई दे सकता है। सिमिलरली आप बैंक निफ्टी की बात करें तो मैं वीकली चार्ट आपको बता देता हूँ। वीकली चार्ट में, वीकली चार्ट में 20 एमए पे सपोर्ट लिया है, ऊपर का रेजिस्टेंस ये थर्ड टाइम टेस्ट करने आ रहा है और चांसेस यहाँ पे रेजिस्टेंस ले सकता है, यानी कि 41,700 अप्रोक्सीमेटली रेजिस्टेंस है और नीचे जो सपोर्ट है वो यहाँ पे 40,300, यानी कि जो आज का लो है, ठीक है, वो यहाँ पे एक सपोर्ट है। तो नेक्स्ट वीक में ये रेंज में पूरा निकाल देगा बैंक निफ्टी, 40,300 से लेके 41,700 तक बैंक निफ्टी एक रेंज बाउंड आपको दिखाई दे सकता है। बातें समझ में? तो मोटा मोटा निफ्टी 18,000 के पास और बैंक निफ्टी यहां पे 41,700। बातें क्लियर? तो होप आपको यहाँ पे समझ में आ चुका होगा। एक आखिरी चीज बताना चाहूंगा, देखो मैं पार्ट वन में जरूर बताऊंगा जो मंडे का पार्ट वन होगा, लेकिन आपको बताना चाहता हूं कि जनरली मुहूर्त ट्रेडिंग में मार्केट गैप अप ओपन तो जरूर होते हैं, लेकिन वो सेम डे को प्रॉफिट बुकिंग करते हैं, ठीक है। पिछली बार तो आई थिंक ऐसा ही हुआ था, जो आप ऐसा तो डेफिनेटली मेंशन करता, लेकिन जहां तक मुझे पता है पिछली बार यहाँ पे मुहूर्त ट्रेडिंग में ऐसा ही हुआ था, कुछ ऊपर के लिए से थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग आई थी। क्लियर? तो फोकस कीजिएगा, पैनिक नहीं करना है, लेकिन हाँ शायद मुझे लग रहा है कि मंडे थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग टॉप से हो सकती है, वैसे भी काफी हद तक गैप अप है। ओके, अब फटाफट कुछ न्यूज डिस्कस कर लेते हैं, फिर हम लोग यहाँ पे मोमेंटम स्टॉक डिस्कस करेंगे। सबसे पहली पॉजिटिव न्यूज है कि एफआई ने खरीदारी स्टार्ट कर दी है। दो दिन से एफआई के डेटा पॉजिटिव आ रहे हैं। मैंने आपको पहले ही बोला कि एफआई के डेटा ऐसे ही पॉजिटिव आते रहे, निफ्टी 18,000 को टेस्ट कर लेगा और, और 17,800 को तो ये शायद मंडे को ही टेस्ट कर लेगा, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है gap up. Second best thing हो जाती है कि बेस्ट एग्रो के अंदर किसी ने बड़े प्लेयर्स ने स्टेक इंक्रीज किया है। 2 लाख शेयर्स यहाँ पे रवि कॉर्प ने लिया है, सिद्धि विनायक ने यहाँ पे 1,28,000 के शेयर्स लिए हैं। देखो बात समझो, इसके रिजल्ट आफ्टर मार्केट आए हैं और जहां तक मुझे पता है, और ये लोग ने पहले ही स्टॉक को ले लिया था और रिजल्ट बहुत फाड़ू आया है। इसका मीनिंग है क्या ये दो बंदे को रिजल्ट पता थे, ठीक है। जरूर क्वेश्चन पूछेगा, ये बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, क्या ये दो बंदे को रिजल्ट पता थे, और अगर पता है तो यानी कि ये लोग इनसाइडर ट्रेडिंग करते हुए दिखाई दिए हैं, ठीक है। फोकस करना, लेकिन मोटा मोटा ये समझो ये स्टॉक शायद भाग सकता है।
अब फटाफट इंपॉर्टेंट पॉइंट देखो नेक्स्ट वीक में कौन सी मेजर इवेंट है फोकस करना। सबसे पहली मेजर इवेंट है यूएस को मंडे को, और यूएस के पीएमआई डेटा आ सकते हैं, यूएस के मैन्युफैक्चरिंग पीएमआई डेटा आ सकते हैं। कुछ भी हुआ तो यूएस के मार्केट में हल्की सी प्रॉफिट बुकिंग आपको दिखाई दे सकती है, ठीक है। सेकंड हो जाता है मंगलवार को ही दूसरे डेटा है यूएस के हाउस प्राइस इंडेक्स। माना जा रहा है कि यहाँ पे एग्जिस्टिंग होम सेल्स यहाँ पे घटती हुई दिखाई दी है, कंटिन्यूसली फॉल है, और इसके डेटा पे एक डिसाइड करेगा यहाँ पे यूएस मार्केट कैसे हो सकता है। यानी कि दो दिन मंडे एंड ट्यूसडे बड़ी इवेंट है यूएस मार्केट में। तीसरा हो जाता है गुरुवार को है, वो है ईसीबी का इंटरेस्ट रेट, यानी कि European central bank rate hikes करने वाली है। ये भी एक इंपॉर्टेंट इवेंट है थर्सडे को जो आपको फोकस करना है। मुझे लग रहा है ये डेटा सबसे ज्यादा आपको फोकस करनी चाहिए गुरुवार को। फिर फ्राइडे हो जाता है इंडियन फॉरेक्स रिजर्व के कुछ डेटा अपडेट होने वाले हैं। ये ज़्यादा वैसे इंपॉर्टेंट मायने नहीं करते जहाँ तक मुझे पता है, क्योंकि इंडियन इवेंट में अभी कुछ ज़्यादा नेगेटिव है नहीं, तो मायने नहीं करता नेगेटिव, ठीक है ना। ज़्यादातर आपको फोकस करना है मंडे, ट्यूसडे एंड थर्सडे को, तीन इंपॉर्टेंट डेटा है। एंड आखिरी है फ्राइडे को रिजल्ट आने वाले Maruti Suzuki, doctor Reddy's and Vedanta. देखो जीएसडब्ल्यू स्टील के थोड़े बेकार नंबर थे और कुछ स्टील कंपनीज के बेकार नंबर है, जेएसडब्ल्यू स्टील लॉन्ग के बेकार नंबर है। मुझे लग रहा है वेदांता के भी शायद बेकार नंबर आ सकते हैं, तो फोकस जरूर कीजिएगा। क्लियर? तो नेक्स्ट वीक में ये सभी बड़ी इवेंट्स हैं। अब नेक्स्ट वीक में कौन से स्टॉक मोमेंटम कर सकते हैं पांच से पंद्रह परसेंट का? तो मुझे लग रहा है सबसे पहला जो स्टॉक मोमेंटम कर सकता है वो है लॉरेस लैब। देखो बात समझो, मैंने रिटेल निवेशक या हमारे जो, अ, वीडियो रेगुलरली फॉलो करते हैं, फोकस करते हैं, उनको बताया कि रिजल्ट एक इंपॉर्टेंट इवेंट है, वो डिसाइड करवाएगा कि स्टॉक की मोमेंटम कैसी रहनी चाहिए, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे रिजल्ट के बाद स्टॉक ने एक वन वे ट्रेंड स्टार्ट किया था, यहाँ पे रिजल्ट जो फॉल आया है शायद ये ट्रेंड कंटिन्यू कर सकता है। तो 450 तक ये तो 450 तक ये टेस्ट कर सकता है, इसको फोकस कीजिएगा, चांसेस है बंदा फॉल कर सकता है, ठीक है। लॉरेस लैब क्योंकि रिजल्ट की वजह से ये फॉल किया है और रिजल्ट इवेंट है तो बड़े प्लेयर शायद एग्जिट करेंगे तो ये फॉल कर सकता है। आप ऐसा हो तो ऊपर का कोई कॉल शॉर्ट कर सकते हैं, ठीक है। पुट लेने की सजेशन नहीं करूंगा क्योंकि वॉलेटाइल हो जाता है, और आप ऐसा हो तो इंट्राडे में स्विंग ब्रेक होते तो आप हर दो तीन दिन इंट्राडे ट्राई कर सकते हैं, ठीक है ना। प्रीवियस डे का लो ब्रेक हो, प्रीवियस डे का हाई ब्रेक हो, आप ट्रेड कर सकते हैं ऐसा। क्लियर? तो चांसेस है लॉरेस लैब फॉल कर सकते हैं, 450 तक के टारगेट है, जा सकता है। बर्जर पेंट सेम पॉइंट, ठीक है। बर्जर पेंट ने स्विंग तोड़ा है, मुझे लग रहा है कि बर्जर पेंट 550 तक आ सकता है, इसको सपोर्ट ले लेते हैं, ठीक है। ये वन वे फॉल है, चांसेस है बंदा क्रैश हो सकता है, फॉल कर सकता है, 550 तक जाता हुआ दिखाई दे सकता है, तो इसको भी फोकस कीजिएगा। तीसरा हो जाता है एम्फेसिस, रिजल्ट इवेंट है, सेम चीज है जैसे कि लॉरेस लैब में रिजल्ट के बाद फॉल किया है, ब्रेकडाउन है, जैसे ये ब्रेकडाउन ब्रेक हुआ ये बंदा और नीचे जा सकते हैं, टू थाउजेंड एंड उन्नीस सौ पचास तक ये जा सकता है।
ठीक है, तीन नेगेटिव स्टॉक है, चौथा पॉजिटिव स्टॉक है जो मैंने आपको बताया था, रिजल्ट पॉजिटिव है प्लस बड़े प्लेयर्स ने खरीदारी की है। ये बंदा पाँच से आठ परसेंट के ऊपर एक रैली कर सकता है। ठीक है, मंडे अगर ये गैप अप ओपन हुआ तो ऐसा तो साढ़े दस बजे के बाद अगर इंट्राडे हाई पे सस्टेन करता है तो आप दो परसेंट या तीन परसेंट का स्टॉप लॉस लेके ट्रेड कर सकते हैं for five to eight percent more target. ठीक है ना, मोर टारगेट डेफिनेटली अगर गैप अप ओपन होता है तो भी, लेकिन टेन थर्टी के बाद हाई पे ट्रेड करता है तो, वरना नहीं। ओके, और मैं ये स्टॉक जरूर अलग से लाऊँगा, जो वीडियोस हमारे वीकली एनालिसिस वाले नहीं देखते वो शायद वेट करेंगे, लेकिन हाँ मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा ये पर्टिकुलर स्टॉक में करना क्या चाहिए, लॉन्ग टर्म शॉर्ट टर्म जो भी है। ठीक है, जरूर फोकस कीजिएगा। लेकिन ऑल इन ऑल ये चार स्टॉक है जो नेक्स्ट वीक में फोकस करनी चाहिए। ठीक है, यहाँ पे है लॉरस लैब दो से पांच परसेंट डाउन, बर्जर पेंट दो से पांच percent, Mphasis and best agro two point, माफ कीजिए टू से नाइन परसेंट अप। ठीक है, तो ये हमारे निफ्टी की रेंज हो जाती है नेक्स्ट वीक के लिए। होप मेंबर्स आपको हमारा वीकली एनालिसिस वीडियो समझ में होगा, पसंद आएगा। और अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन कर सकते हैं, पांच महीने की फ्री मेंबरशिप ले सकते हैं। और अगर आप प्रो ट्रेडर है, ठीक है, अगर जो आपने हमारी लिंक से Demat अकाउंट ओपन किया उसमें ही ट्रेड करते हैं, कंटिन्यूस ट्रेड करते हैं डेफिनेटली, तो पांच महीने से आपकी मेंबरशिप शायद और वन ईयर बढ़ सकती है, शायद नहीं कंफर्म बढ़ सकती है, आप जाके डेफिनेटली ट्राई कर सकते हैं। ठीक है, किसी भी आपको हमारी लिंक से कोई भी एक में Demat अकाउंट ओपन करना होगा और हमको छोटी सी कमीशन मिलती है, और आप ऐसा हो तो हमारे ग्रुप में ज्वाइन कर सकते हैं और एक से डेढ़ साल तक आप हमारे ग्रुप में मेंबर बने रह सकते हैं। ठीक है, उसमें क्या मेंबरशिप में मिलेगा वो सभी डिटेल्स आपको यहाँ पे मिल जाएगा। ठीक है, यहाँ पे ये सभी चीजें आपको मिल सकती है ग्रुप के अंदर। और अगर आपको अकाउंट ओपन नहीं करना है तो यहाँ पे eight hundred rupees per month की भी मेंबरशिप ले सकते हैं। और मेंबर्स यहाँ पे कोर्स भी लॉन्च किया है, डेफिनेटली चेकआउट कीजिएगा। बहुत जल्द जैकपॉट स्ट्रेटेजी आ सकती है जो आपको प्रॉफिट देके जा सकती है। ठीक है, जो जैसे कि स्विंग ट्रेड होता है, जैकपॉट होता है, हमारे जैकपॉट कॉल्स, वो स्ट्रेटेजी मैं यहाँ पे बहुत जल्द लॉन्च करने वाला हूँ। पॉसिबल कुछ ही दिनों में आ जाएगा। तो specially swing trade, BTST, jackpot strategy के कॉल्स आपको मिल जाएंगे। ठीक है, बहुत जल्द आ जाएगा। ओके, मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।